मूवी के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि समंदर के किनारे बीच पर बहुत सारे लोग मिलकर नाइट पार्टी कर रहे हैं। यहाँ पर काफी सारे लोग हैं और सभी लोग मिलकर अच्छे से पार्टी एंजॉय कर रहे हैं। अब रात खत्म होती है और अगला दिन आता है। ये सभी लोग रात की पार्टी से थकने के बाद में अभी तक सो रहे होते हैं। यहाँ पर कैली उठती है और बाकी लोगों को भी जगाती है। कैली और मिच नोटिस करते हैं कि उनके अलावा पार्टी में बाकी जो फ्रेंड्स थे वो जा चुके थे। उनकी फ्रेंड मार्शा भी तभी दूसरी तरफ नींद से जागती है। पार्टी के हैंगओवर के बाद में उसकी तबीयत ठीक नहीं लगती और उसे उल्टी होने लगती है। कैली पास में देखती है कि एक कौवा सैंड पर आकर बैठा है, जिसके बाद में उसके साथ कुछ अजीब होने लगता है। मार्शा अपनी टेबल से नीचे उतरती है और अचानक से सैंड पर जब वो पाँव रखती है तो उसका पाँव वहाँ पर स्टक हो जाता है। मार्शा अपने पाँव को निकालने की पूरी कोशिश करती है, मगर उसका पाँव ऐसे लगता है कि कोई अंदर से खींच रहा है। इसे देखकर उसका एक फ्रेंड उसे बचाने के लिए जाता है, मगर जैसे ही सैंड पर पाँव रखता है तो वो भी सैंड पे चिपक जाता है और उसके गिर जाने की वजह से उसकी पूरी बॉडी सैंड से चिपक जाती है। ऐसा लगता है कि कोई चीज है जो उसे अंदर की तरफ खींच रही है, जिसके बाद में अब वो बहुत बुरे तरीके से उस सैंड के अंदर दब जाता है। सभी फ्रेंड्स ये देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं। इन सब लोगों को कोई भी आइडिया नहीं होता कि यहाँ पर आखिर क्या हो रहा है। कैली चेक करने के लिए सैंड के पास जाकर कुछ ऊपर से सैंड के पास में अपना हाथ रखकर चेक करती है, जिससे उसे पता चलता है कि कोई चीज जो नीचे सैंड से निकल रही होती है। जिसके बाद ये सभी लोग जान जाते हैं कि सैंड में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है और हमें अब नीचे नहीं उतरना चाहिए। कुछ टाइम बाद उनके फ्रेंड गिलबर्ट की आंख खुलती है, जो कि एक बड़े से कैन में होता है। इन सभी फ्रेंड्स लोगों ने पिछली रात में गिलबर्ट के साथ प्रैंक करने के लिए उसे एक कैन में डाल दिया था और जब अब गिलबर्ट की आंख खुलती है तो वो अपने आप को उसमें फंसा हुआ देखकर सभी लोगों पर चिल्लाने लगता है। बाकी फ्रेंड्स उसे बाहर ना निकलने को और उसे खामोश रहने के लिए कहते हैं, मगर गिलबर्ट को भी पता नहीं होता कि यहाँ पर कुछ तो प्रॉब्लम चल रही है। लेकिन फिर भी सभी लोग गिलबर्ट को समझा देते हैं कि तुम अपनी उसी पोजीशन में रहो और हिलने की कोशिश मत करो। सभी फ्रेंड्स लोग अब खामोश होकर अपनी पोजीशन में रहकर थोड़ा रिलैक्स फील करते हैं। इस सब के पास में मदद के लिए कोई आइडिया नहीं बचता। इन लोगों का फोन भी कार की ट्रंक में होता है और सारी रात पार्टी के चक्कर में इन्होंने अपनी कार की लाइट्स ऑन रखी थी, जिससे कार की बैटरी डेड होने की वजह से कार अब भी स्टार्ट नहीं हो रही थी। धूप इतनी तेज होती है कि जिससे सभी की बॉडी जलने लगती है, जिसके बाद में सब लोग अपनी बॉडी पर लोशन लगाकर कुछ रिलैक्स करते हैं। जल्द ही अब यहाँ पर सभी लोग रियलाइज करते हैं कि पार्टी में जितने भी लोग थे वो यहाँ से गई नहीं हैं, बल्कि सभी लोग इस सैंड में ही दफन हो चुके हैं। ऐसे ही हाथ पर हाथ रखकर बैठने से कुछ भी होने वाला नहीं था। सभी लोगों को भूख लगने लगती है, इसीलिए जॉना अब एक आइडिया लगाता है। वो दो राफ्ट्स के थ्रू पास के टेबल पर जाने की ट्राई करता है। बाकी दोस्त जो लोग होते हैं वो उससे ऐसा करने से रोकते हैं, मगर जॉना फिर भी किसी की बात माने बिना वो ऐसा करता है। वो आहिस्ता आहिस्ता राफ्ट के जरिए आगे बढ़ता है। वो जस्ट टेबल के पास पहुंच ही जाता है, लेकिन उसका राफ्ट अब यहाँ पर पीछे की ओर स्लाइड करने लगता है, जिससे जॉना टेबल और राफ्ट के बीच में फंस जाता है। वो बस सैंड को टच करने वाला होता है।
मगर एक झटके से कूद कर जोना पास के टेबल पर चढ़ जाता है। सैंड के पास में इतना नजदीक चले जाने की वजह से उसके पेट में कुछ जख्म सा बन जाता है, जिसके बाद में अब उसे दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। दर्द कम होने के बाद में वो अपने फ्रेंड्स को खाने पीने की चीजें देता है। दर्द की वजह से जॉन अब आगे कुछ नहीं कर पाता। कार के ट्रंक में उन सभी लोगों का सामान होता है, इसीलिए अब कार के ऊपर वाली लड़कियां किसी तरह उसको खोलने की ट्राई करती हैं। दोनों लड़कियां ट्रंक को खोलने की काफी ट्राई करती हैं। ट्रंक तकरीबन खुल ही गया था कि उसी दौरान उन लोगों को पुलिस की कार सामने से आती हुई दिखाई देती है, जिससे एक्साइटेड होकर रोनी की उंगलियां कार के ट्रंक में फंस जाती हैं। अब सभी फ्रेंड्स चिल्लाकर पुलिस को यहाँ बुलाते हैं, मगर पुलिस को यहाँ की सिचुएशन के बारे में कुछ भी पता नहीं होता, जिससे वो बिल्कुल नॉर्मल रिएक्ट करते हैं। कैली और व्हील उसे पूरी बात बताने की दूर से कोशिश करती हैं कि सैंड में यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम है, मगर ये पुलिस वाला सब मजाक समझता है। कैली उसे सैंड पर ना उतरने के लिए भी कहती है, मगर पुलिस वाला किसी की भी बात नहीं मानकर सैंड पर उतर जाता है, मगर उसके मोटे और हार्ड जूते होने की वजह से उसे कुछ भी नहीं होता। पुलिस वाला पहले जोना के पास जाकर उसकी हालत देखता है, फिर गिलबर्ट के पास जाता है। उसके बाद कैली और मिच के पास जाकर यहाँ की पूरी सिचुएशन के बारे में पूछता है। कैली यहाँ की पूरी बात बताती है कि आखिरकार यहाँ पर हुआ क्या था, लेकिन पुलिस वाला किसी की बात पर यकीन करने को राजी नहीं होता है। वो समझता है कि सभी लोग मजाक कर रहे हैं और वो कैली को नीचे आकर उतरने के लिए कहता है, मगर कैली नीचे आने से मना कर देती है। वो पुलिस वाला ऐसे ही जबरदस्ती करता है, मगर तभी उसी दौरान उस पुलिस वाले की कार की चाबी नीचे गिर जाती है और वो चाबी उठाने के लिए नीचे झुकता है तो उसका हाथ सैंड में जम जाता है। उसके पास पेपर स्प्रे होता है, वो अपने हाथ पर छिड़क कर जब हाथ खींचता है तो उसका आधा हाथ कट चुका होता है। अपना कटा हाथ देखकर वो बेहद ज्यादा चिल्लाता है और अपना बैलेंस खोकर वो सैंड पर गिर जाता है और आहिस्ता आहिस्ता करके वो सैंड में दफन हो जाता है। गिलबर्ट के काफी देर उसी कैन में होने से उसे दर्द होने लगता है। मिच अब यहाँ पे समझ आता है कि पाँव में मोटा कपड़ा बांध लिया जाए तो हम यहाँ से तेजी से भाग कर निकले तो हम यहाँ से निकल सकते हैं। वो सेंडर से कार में रखे कुछ कपड़े मांगता है, मगर ज्यादा एक्साइटमेंट की चक्कर में वो भी सैंड पर गिर जाता है और उसकी भी यहीं पर बेहद खतरनाक तरीके से मौत हो जाती है और वो भी सैंड में दफन हो जाता है। सभी लोगों की उम्मीद अब यहाँ पर खत्म होने लगती है और उस साइड पे जोना दर्द से चिल्ला रहा होता है, इसीलिए उसकी गर्लफ्रेंड कैली उसके पास जाने का रास्ता बनाती है। सबसे पहले वो कार पर जंप लगाकर रोनी का हाथ ट्रंक से बाहर निकालती है। उसके बाद लकड़ी के दो डंडों की मदद से उन पर चलकर जोना के पास जाती है। गिलबर्ट के पेट से भी खून निकलने लगता है, जिसकी वजह से सैंड में जो मॉन्स्टर होता है वो गिलबर्ट की तरफ बढ़ने लगता है। इस तरह दो लड़कियां जोना के पास टेबल पर पहुंच जाती हैं। अब लास्ट में यहाँ पर रोनी बचती है। जब वो उन्हीं डंडों के सहारे पर आती है तो उसका बैलेंस थोड़ा बिगड़ जाता है, जिसकी वजह से वो सैंड पर गिर जाती है और उसकी भी वहाँ पर मौत हो जाती है। सेंटा बिन सबसे परेशान होकर अपने पाँव में कपड़े को बांधती है और भागकर पुलिस की कार की तरफ जाती है। मगर इसी दौरान वो जो भी यहाँ मॉन्स्टर होता है वो गिलबर्ट को सैंड में घसीट लेता है। वो मॉन्स्टर पुलिस की कार को भी हिलाता है, जिसके बाद सेंडा का बैलेंस बिगड़ जाता है और वो कार पर गिरकर बेहोश हो जाती है। थोड़ी देर बाद अब यहाँ पर रात हो जाती है, सेंडा बेहोशी से जाग जाती है। सेंडा को पुलिस की कार पर कुछ सामान मिलता है। इसे खोलने पर उसे पता चलता है कि वो एक एयरबोट है। वो इसे नीचे फेंकती है और हवा भरती है। अब इस बोट के जरिए कैली और जोना दोनों लोग इस पर चढ़कर पुलिस की कार में आ जाते हैं। अचानक कैली के ऊपर वो मॉन्स्टर हमला कर देता है, जिससे कैली गैस कैन के जरिए उस मॉन्स्टर पर ऑयल फेंक देती है। ऑयल फेंकने के बाद वो माचिस की मदद से उस मॉन्स्टर को जला देती है। अब कैली भी कार के अंदर आ जाती है। सभी लोग थोड़ी देर रिलैक्स करते हैं। कुछ टाइम बाद अब अगला दिन आता है। अगले दिन अब यहाँ पर उन लोगों के पास एक नया आदमी आता है। वो इन तीनों लोगों को जगाता है। अब इन तीनों लोगों को पता चलता है कि अब सैंड में जो कुछ प्रॉब्लम थी अब वो ख़त्म हो चुकी है, जिसके बाद में सभी लोग उस कार से बाहर निकलते हैं और इन तीनों लोगों के बचने के बाद यहाँ पर मूवी दी एंड हो जाती है। दोस्तों ये थी हमारी the sand movie का एक्सप्लेनेशन। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मूवी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।